प्रिय साथियों नमस्कार। आज हम Indian Polity के मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs देखेंगे। इससे पहले हम 75 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। ये P4 series है। जिन विद्यार्थियों ने पूर्व क्लास नहीं देख पाए हैं वो यूट्यूब चैनल पर पुनः देख सकते हैं। चलिए आज हम चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने के लिए सशस्त्र विद्रोह शब्द को संविधान में कब जोड़ा गया था? तो देखिए, हमारे यहाँ चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। ये कब हुआ था? 1976 में हुआ था। किसके समय हुआ था? सॉरी, 1978 में हुआ था। सॉरी, 1978 में हुआ था। किसके समय हुआ था? उस समय हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे मोरारजी देसाई जी। तो ये ध्यान रखिएगा, क्यों? क्योंकि जहाँ सशस्त्र विद्रोह शब्द है, इससे पहले यहाँ पर आंतरिक अशांति शब्द थी। और राष्ट्रीय आपातकाल तीन गतिविधियों में लग सकता है। कि कौन सी गतिविधियां? युद्ध की स्थिति में, बाह्य आक्रमण की स्थिति में, बाह्य आक्रमण की स्थिति में और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में। आंतरिक अशांति शब्द हटा दिया गया। अगला प्रश्न है, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में कौन सा आपातकाल लगाया जाता है? आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान रखिए, हमारे यहाँ आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में क्या लगाया जाता है? आपातकाल। और ये राष्ट्रीय आपातकाल भारत में अभी तक कितनी बार लगा है? केवल तीन बार लगा है। चलिए आर्टिकल तीन सौ छप्पन पर मैं आपसे बता देता हूँ। आर्टिकल तीन सौ छप्पन है राज्यों में राष्ट्रपति शासन से। जब हमारे यहाँ क्या होता है कि राज्य की सरकार संविधान के अनुरूप कार्य संचालित नहीं करती है, तो वैसी कंडीशन में राज्यपाल की लिखित सलाह पर राष्ट्रपति क्या काम कर सकता है? संबंधित राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। आर्टिकल तीन सौ साठ ये वित्तीय आपातकाल की स्थिति है। आर्टिकल तीन सौ साठ किसकी स्थिति है? वित्तीय आपातकाल की स्थिति है। वित्तीय आपातकाल की स्थिति है। अभी तक हमारे यहाँ वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, किंतु वर्तमान परिदृश्य में हम देखें कोविड नाइन्टीन के चलते, जो कोरोना वायरस है इसके चलते लॉकडाउन की स्थिति है। देश की अर्थव्यवस्था बहुत ही निम्न स्तर पर है, देश पर बहुत ज़्यादा आर्थिक संकट है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जा सकता है? राष्ट्रीय वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, किंतु अभी ऐसा हुआ नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? गलत कथन को पहचानता है, पहचानना है। तो आर्टिकल 54 क्या कहता है? राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रक्रिया की बात करता है, चुनाव की बात करता है। आर्टिकल 55 राष्ट्रपति चुनाव का तरीका किस प्रोसेस, अर्थात जो एकल संक्रमणी पद्धति। अनुच्छेद 60 राष्ट्रपति पर महाभियोग। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया है ये आर्टिकल इकसठ में है। किसमें है? इकसठ में है। तो ये कथन गलत है। आर्टिकल 123 के तहत क्या होता है? राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है जब संसद के दोनों सदन सत्र में ना हो या दोनों में से कोई एक सदन सत्र में ना हो और हमको किसी महत्वपूर्ण विषय पर कानून बनाना हो तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। किस आर्टिकल के तहत? 123 आर्टिकल के तहत। और राज्यपाल, राज्यपाल जारी करता 213 के तहत। और अभी हाल ही में आपको पता होगा कि हमारे यहाँ जो है महामारी अधिनियम के तहत 22 अप्रैल को अध्यादेश जारी किया गया है, जिसमें जो कोरोना पीड़ितों की जो मदद कर रहे हैं, सफाई कर्मी, सेवा कर्मी, स्वास्थ्य कर्मी, पुलिस वाले, ये सभी, तो उनके ऊपर अटैक हो रहे हैं, तो उसके संदर्भ में अभी ये अध्यादेश लाया गया आर्टिकल 123 के। अगला प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्वों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो हमने किस देश से लिया है? हमने लिया है आयरलैंड से। आयरलैंड से हमने क्या लिया है? नीति निर्देशक तत्व, जो संविधान के कितने आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक है। कौन से भाग में? संविधान के भाग चार में है। अमेरिका से भी हमने बहुत सारी चीजें लिया है। क्या लिए हैं? संवैधानिक सर्वोच्चता लिए हैं, स्वतंत्र न्यायपालिका लिए हैं, उपराष्ट्रपति का पद लिए हैं, राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया लिए हैं। ये ब्रिटेन, ब्रिटेन पूरा, ब्रिटेन का पूरा प्रभाव हमारे यहाँ दिखाई देता है। मंत्री परिषद हो, संसदीय व्यवस्था हो, सरकार का प्रमुख वास्तविक प्रधान हो, ये। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों का गठन, बिल्कुल आर्टिकल 40 में ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 44 बिल्कुल सही, समान नागरिक संहिता की बात करता है। फिर अनुच्छेद 41 कृषि एवं पशुपालन नहीं, कृषि एवं पशुपालन जो है आर्टिकल 48 में है, नीति निर्देशक तत्व में। अगला है अनुच्छेद उनचालीस सामान्य न्याय एवं निःशुल्क कानूनी शिक्षा संविधान, तो ये ये यहाँ पर एक अगला प्रश्न शुरू हो गया है, ध्यान रखिए। इक्यासी प्रश्न क्या कह रहा है? शिक्षा संविधान के किस भाग को, ये देखिए यहाँ से ये 81 नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा संविधान के किस भाग को को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो भाग तीन को संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि संविधान के भाग तीन में क्या है? हमारे फंडामेंटल राइट्स है, हमारे मूल अधिकार हैं। कुल कितने मूल अधिकार हैं? हमारे कुल छः अधि-, छः मूल अधिकार हैं। पहले कितने थे? पहले सात थे। कौन सा अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है? तो जो संपत्ति का अधिकार है उसको मूल अधिकार से हटाकर एक सामान्य कानून बना दिया गया है। कौन से संविधान संशोधन के तहत? चौवालीसवें संशोधन के तहत 1978 में यह हटा दिया गया है संपत्ति के अधिकार को। अब एक सामान्य कानून बन गया है। तो हमारे कुल कितने मौलिक अधिकार बचे हैं? छह। कौन कौन थे? समानता, स्वतंत्रता, समान स्वतंत्र शोषण के विरुद्ध, धार्मिक स्वतंत्रता, समान स्वतंत्र शोषण, धार्मिक संस्कृति और संवैधानिक सर्वोच्चता। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? देखिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संशोधन के बाद हटाया गया था, बिल्कुल सही। चौवालीसवें संशोधन 1978 के तहत हटाया गया था, सही है ये ऑब्जेक्टिव। संपत्ति का अधिकार अब एकमात्र नैतिक अधिकार है, इसको ध्यान रखिए। ये क्या कह रहा है? नैतिक अधिकार। अगला है, इस समय केवल छह मूल अधिकार है, ये भी सही है। अगला है, भारत में मूल अधिकारों को अमेरिका से लिया गया है, ये भी सही है। इसका मतलब क्या है कि ये नैतिक अधिकार नहीं है, ये कौन सा अधिकार बन गया है? एक कानूनी या विधिक अधिकार बन गया है। कौन से आर्टिकल में? 300 का में। तो हमारा आंसर कौन सा होगा? बी। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? देखिए, अनुच्छेद 21 का का संबंध शिक्षा के अधिकार से, बिल्कुल सही। 21 का शिक्षा के अधिकार से कौन सा? राइट टू एजुकेशन। अगला, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2008 में संसद ने पारित किया था। नहीं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब आया है? 2009 में। और कब से लागू हुआ ये? एक अप्रैल एक अप्रैल 2010 से ये लागू हुआ है। और कितने? 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान। संविधान संशोधन कौन सा था? संविधान संशोधन छियासीवें संविधान संशोधन के तहत, है ना। तो इस तरीके से इसका आंसर कौन सा होगा? ये वाला, क्योंकि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में आया, ना कि 2008 में। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है? तो देखिए, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहा जाता है? तो बयालीसवें संशोधन 1900 कब हुआ था ये? 1976 में हुआ था। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें बहुत सारे मूलभूत परिवर्तन हुए थे। आपको पता होगा, इसी के माध्यम से हमारे यहाँ क्या है, मूल कर्तव्य जोड़े गए। कौन से कर्तव्य जोड़े गए? मूल कर्तव्य कुल कितने हैं? ग्यारह हैं। कौन से संविधान संशोधन के तहत? बयालीसवें उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत। राष्ट्रपति की जो अधिकार की आ, मतलब जो अधिकार थे वो सीमित कर दिए गए। मतलब राष्ट्रपति जो है अब मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए क्या हो गया, बाध्य हो गया। इसमें और क्या किया गया था? इसमें राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल एक वर्ष बढ़ाया जा सकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए थे इसमें। अगला प्रश्न है प्रिय साथियों, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं। यदि आप मेरे MCQ बहुत अच्छे से ध्यान से आप सॉल्व करोगे तो लगभग आपकी पूरी पॉलिटी कवर हो जाएगी और एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि आगामी समय में मैं इस पे करंट अपडेट भी करूंगा। चलिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आर्टिकल 312। चलिए अभी हम चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न था तो आर्टिकल 312 लोकसभा के कार्य नहीं, यहाँ पर ध्यान दीजिए यही सुमेलित नहीं है, क्योंकि आर्टिकल 312 में क्या है, ऑल इंडिया सर्विस है, और जिसमें किसको अधिकार दिया गया है, राज्यसभा को विशेषाधिकार है कि राज्यसभा प्रस्ताव पारित कर क्या कर सकती है, किसी भी सर्विस को ऑल इंडिया सर्विस के लिए पारित कर सकती है। आर्टिकल 110 में धन विधेयक बिल्कुल, आर्टिकल 112 में क्या है? बजट। यहाँ पर भी ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर बजट नहीं वार्षिक वित्तीय विवरण है, है ना, क्योंकि बजट शब्द का कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ। अगला प्रश्न है, छठ सातवीं अनुसूची का संबंध इक्यावन का मौलिक कर्तव्य, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, सातवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो ध्यान रखिए, हमारी जो सातवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची किससे है? शक्तियों का स्पष्ट विभाजन, मतलब सेंट्रल व स्टेट के मध्य क्या है, शक्तियों का विभाजन है, जिसमें आपने नाम पढ़ा होगा संघ सूची, राज्य सूची और एक और कौन सी सूची है, समवर्ती सूची। ये तीन सूचियां हैं हमारी। संघ सूची पर कानून केंद्र बनाता है, राज्य सूची पर राज्य और समवर्ती सूची पर केंद्र राज्य दोनों मिलकर बनाते हैं। और अवशिष्ट शक्ति किसमें निहित है, संसद में निहित है। तो कौन सा आंसर होगा हमारा, बी। अगला है, दसवीं अनुसूची के तहत किसी की विधानसभा सदस्यता को निरस्त करने का फैसला लिया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी हमारे मध्य प्रदेश में विधानसभा सदस्यों के जो बागी विधायक थी उनकी सदस्यता को लेकर जो है प्रश्न चिन्ह लग रहा था। तो ध्यान दीजिए, दसवीं अनुसूची के तहत तो ये कौन करता है, हमारा जो विधानसभा अध्यक्ष होता है वही सदस्यों की निरस्तता के संदर्भ में, निरस्त करने के संदर्भ में फैसला लेता है, ना कि राज्यपाल, ना ही मुख्यमंत्री और ना ही उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग का नहीं है? लोकसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति और राष्ट्रपति का चुनाव करवाना बिल्कुल है। राजनीतिक दलों को मान्यता प्राप्त कर देना बिल्कुल ये भी है। किसी संसद सदस्य की मान्यता अपने विचार से रद्द करना। देखिए, अभी हमने कहा कि विधानसभा सदस्यों का कौन, जो विधानसभा स्पीकर, ऐसे ही जो हमारी संसद है, संसद के सदस्यों की मान्यता अपने विचार से रद्द करना, ये कौन करता है? ये लोकसभा स्पीकर करता है, ना कि निर्वाचन आयोग। विधान परिषद के सदस्यों की निरतता से संबंधित मामले पर राज्यपाल को सलाह देना, ये भी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत में पंचायती राज की स्थापना जवाहरलाल नेहरू ने की थी।
अगला है, मध्य प्रदेश में सबसे पहले पंचायती राज की स्थापना। देखिए, भारत में पंचायती राज की स्थापना जवाहरलाल नेहरू ने की थी, बिल्कुल बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर, है ना। कहाँ पर? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। कहाँ पर? राजस्थान के नागौर में। कहाँ पर? राजस्थान के नागौर में। मध्य प्रदेश में सबसे पहले, तो ये हमारा आंसर गलत हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे से लागू हुआ, ये भी सही है। तमिलनाडु ने द्विस्तरीय पंचायती राज, ये भी सही है। तो आंसर कौन सा? मध्य प्रदेश में नहीं अपितु राजस्थान में पहले लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? राजनीति के अपराधीकरण को रोकना, गाँव का विकास करना, सत्ता का विकेंद्रीकरण कर जनमानस को राजनीति से जोड़ना, चुनाव खर्च में कमी करना। तो देखिए, हमारा मूलभूत मकसद जो था वो क्या करना था? विकेंद्रीकरण करना था। इसका मतलब ये था कि भैया हमारी जो सत्ता केंद्र में निहित है वो निम्न स्तर तक जाए और उनको भी अपने अधिकार क्षेत्र में कार्य करने का पूरा अधिकार हो, पूरी पावर हो। इससे क्या होगा? भ्रष्टाचार भी कम होगा, राजनीतिक अपराध भी कम होगा, गाँव का विकास भी होगा, ये सारी चीज़ों को। और ये किसकी समिति पर हुआ था? किस समिति की सिफारिश पर? बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश। कब गठित हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद 312 संघ राज्यों के लिए लोक सेवा नहीं, ये आर्टिकल 315 में है। प्रावधान क्या है? आर्टिकल 315 में है संघ लोक सेवा आयोग एवं राज्य लोक सेवा आयोग का प्रावधान। आर्टिकल 316 में सदस्यों की नियुक्ति एवं कार्यकाल बिल्कुल सही। आर्टिकल 320 में लोक सेवा आयोग के कार्यकाल ये भी सही है। 317 में लोक सेवा आयोग की के बर्खास्तगी मतलब उनको हटाए जाने का प्रावधान ये भी है। अगला प्रश्न है नीति आयोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015। किसके स्थान पर आई है? योजना आयोग के स्थान पर। योजना आयोग का गठन कब हुआ था? 1950 में, 15 मार्च 1950 में हुआ था। उसी के साथ नीति आयोग को क्या कहा जाता है? सरकार का थिंक टैंक की संज्ञा दी गई है। कौन इसका अध्यक्ष होता है? इसका अध्यक्ष हमेशा प्राइम मिनिस्टर होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नीति आयोग का कार्य नहीं है? राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं और रणनीतियों की एक रणनीति विकसित करना बिल्कुल है, सरकार का थिंक टैंक है, वैचारिक स्तंभ है ये कार्य। सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना ये भी है। क्यों है? क्योंकि केंद्र और राज्यों के मध्य हमेशा शक्तियों को लेकर या पंचवर्षीय योजनाओं को लेकर विवाद उठते रहा है, तो ये सहकारी संघवाद को बढ़ावा देता है, हमारी संघीय व्यवस्था को मजबूत करता है, क्योंकि राज्यों के मुख्यमंत्री भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति प्रदान करना, ये कार्य नीति आयोग का नहीं है। ये कार्य किसका है? एन डी सी की, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का। राष्ट्रीय विकास परिषद ही पंचवर्षीय योजना को अंतिम स्वीकृति प्रदान करती है, ना कि नीति आयोग। ज्ञान, नवाचार और उद्यमशीलता विकसित करने वाली प्रणाली, ये भी नीति आयोग का कार्य है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Justice H L Dattu. कौन नियुक्ति करता है इसकी? एक समिति होती है जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं, उस समिति के माध्यम से इसकी नियुक्ति होती है। फिर चयन समिति के माध्यम से फिर कौन हो सकता है? तो सुप्रीम कोर्ट का जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस है वो इसका चेयरमैन हो सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के महान्यायवादी पद का प्रावधान? आर्टिकल 76 में महान्यायवादी पद का प्रावधान है। अनुच्छेद 148 में भारत के सीएजी कैग का प्रावधान, 124 में सुप्रीम कोर्ट। तो आर्टिकल 76 में कौन नियुक्ति करता है? राष्ट्रपति। कब तक ये पद पर धारण रहता है? राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। कौन है ये? भारत सरकार का सर्वोच्च विधिक सलाहकार। भारत का वर्तमान महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत, कौन सा कथन भारत के सीएजी के बारे में सही है? सही नहीं है, सॉरी, सही नहीं है। यह भारतीय लेखा और लेखा विभाग का मुखिया होता है। बिल्कुल, हमारे यहाँ ऑडिट करने का मुख्य जिम्मेदारी इसकी है। इसका नियंत्रण केवल केंद्र सरकार के स्तर पर होता है। अगले ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। इसे सार्वजनिक फंड का संरक्षक कहा जाता है। बिल्कुल, यह हमारी संचित निधि का संरक्षक है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को संक्षेप में महालेखा परीक्षक कहते हैं, ये भी सही। अब देखिए, ये प्रश्न क्या कह रहा है, इसका नियंत्रण केवल केंद्र तक है। केवल केंद्र नहीं, ये राज्यों के लिए भी ऑडिट करता है और राज्यों में राज्यपाल को और केंद्र में राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट सौंपता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा? प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, बिल्कुल सही। किसकी अध्यक्षता में? के सी नियोगी की अध्यक्षता में गठित हुआ था। अगला, अनुच्छेद दो सौ इक्यासी का संबंध वित्त आयोग के अनुशंसाओं से है, बिल्कुल सही है भी। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 280 में वित्त आयोग का प्रावधान है। अभी कौन सा चल रहा है? पंद्रहवा चल रहा है। कौन गठन करवाता? हमारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करवाता है। तो कितने वर्ष के अंतराल में? प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल में। चलिए ये भी सही है। वित्त आयोग की सिफारिशें केंद्र सरकार के लिए सलाहकारी होती, बाध्यकारी नहीं, बिल्कुल सही है। वित्त आयोग का गठन छह वर्ष के लिए होता है, नहीं, कितने वर्ष के लिए होता है? पाँच वर्ष के लिए होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग का? अब भी हमने पढ़ा वित्त आयोग कौन सा? 280। लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग का नहीं है? लोकसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव करवाना, बिल्कुल सही। राजनीतिक दल को मान्यता देना, किसी संसद सदस्य की मान्यता अपने विचार से, ये लोकसभा स्पीकर, ये भी सही है। राज्यपाल को सलाह देना, ये भी सही। तो प्रिय साथियों, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। हम आगामी और भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मैं चाह रहा हूँ कि आप लोगों को मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान और भी विभिन्न टॉपिक के समय समय पर ऑब्जेक्टिव और कंटिन्यूस सिस्टमेटिक आपको मिलते रहें। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो मैं आगे बिल्कुल आगे भी वीडियो बनाता रहूँगा। यदि आपको ठीक लग रहा है तो आप निश्चित रूप से अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। Okay, thank you.